सर, श्रीनिवासन, तिम यहां भी एंकाउंटर का खेल खेलो, यह मुम्किन नहीं है, जॉर्ज का जवाबी हमला, तिम सेह नहीं पाओगे, सर, प्रूफ है मेरे पस, और मैं उसे मैजिस्ट्रिट के सामने पेश करूंगा, हम् श्रीनिवासन तामिलनडु से, उसे यहां के तौर तरीके नहीं मालूँ, हम् तमीज से पेश आना चाहिए था, अब तो तुझे सजा भुगतनी ही पड़ेगी, इसे गल्ती तो हो गई है, पर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, इसे माफ कर दें, हाँ आज तुने जो कुछ भी किया है, उसे मैं सूद समेत लटाऊंगा आज आज सर आ गए क्या, सर तो सुबही आ गए, कोई परशानी है, बहुत टेंचन में लग रहे हैं सर, सर जिसकी मौत हुई है, वो इरिंजाल कुड़ा का जौनी है, एक साधरन व्यापरी है, जो अक्सर दुबई आता जाता रहता है, बिजनिस के सिलसिले में इस बार वो एरपोर्ट से घर की तरफ जा रहा था, तुमें क्या लगता है? ही से केरियर? कटना के दोरान जो गाड़ी वहां खड़ी थी, उसे वहां से ले जाया गया था मुझे ज़्यादा याद नहीं है, तुमें याद नहीं है, तुम किसी को भी कार दे देते हो ज़्यादा सौदेबाजी नहीं हुई थी, वह उसे टेस्ट्राइब के लिए ले गया था, और वापस आया ही नहीं, मैंने पुलिस में कंप्लेंड दर्ज की थी, और सर मुझे धंकाने की कोशिश मत कीजिए, मैं एक बहुत लंबे समय से यहां पर काम कर रहा हूं, काम पिछले एक महिने में लगभग 30 केस पकड़े गए, हर दिन लगभग 100 किलो घोल्ड कानूनी रूप से यहां से जाता है, और इसे कहीं ज्यादा गईर कानूनी रूप से, इस गोल्ड के बिजनिस में फाइदा काफी कम है, क्योंकि यह कम फाइदे वाला बिजनिस है, तो हम क्या करें, हम फाइदा बढ़ाने की सोचेंगे, यस, देखो इंडिया के सबसे बड़े जो सोने के व्यापरी है, वो केरला में है, सिर्फ त्रिचुर और एरना कुलम के शॉप में लगभग 100-200 किलो घोल्ड आने वाले हर दिन में बेचा जाता है, अब इतना सारा घोल्ड के लिए काम किया था, उन्होंने उसको मार डाला और सोना ले लिया, साथ ही कई लोगों के लिए ये चिताओनी है, सर हम जॉर्ज के खिलाफ ज्यादा दिर तक टिक नहीं पाएंगे सर, कोशिश करके देखते हैं, कि हम क्या कर सकते हैं, जी, जॉर्ज भाई, अपनी गाड़ी हटाओ, लड़कों को पता नहीं गाड़ी की कीमत, बरबाद कर देंगे, सही कह रहे हैं, चलो उन्हें मेरी हैसियत का अंधासा तो होगा, मैं देखना चाहता हूँ कि किस में इतना दम है, जो मेरी गाड़ी पर बॉल मारे, सुनो, के शरारती होते हैं, कुछ हो गया तो नुकसान अपना ही होगा किरो होगे, जो उसे फाल कहने के लए वहाँ होगा कि देखो यह गोल होगा कि तुमको लगता ने कि साउधनी से खिलना चाहिए नहीं तो पैनल्टी वसुलने के लिए हमको आना पड़ेगा लगता है तुम नहीं हो मेरे ओफिस में आ जाओ तुम्हारे ओफिस में जो लोग दावत का मज़ा लेने आते हैं उनमें मेरे गिंती मत करो बैठ जाओ गड़ी में अपनी गाड़ी अटालो मुझे खेलने दो तुम्हें जो भी बात करना है बाद में करना अभी तो मैं सर कह रहा हूँ अगर ज्यादा हेकड़ी दिखाई न तुम उपर धूख कर काऊंगा कि दफा हो जाओ इतना घंण क्यों है तुम्हें एक तो गयर कानुनी काम करते हो और उपर से घंण दिखाते हो बैठ जाओ गाड़ी में चलते बनो यहां से चल जाओ एई सर श्रीनिवासन तुम यहां भी एंकांटर का खेल खेलो यह मुम्किन नहीं है जौर्ज का जवाबी हमला तुम सेह नहीं पाओगे सर प्रूफ है मेरे पस और मैं उसे मैजिस्ट्रिट के सामने पेश करूंगा श्रीनिवासन तामिलनडु से उसे यहां के तौर तरीके नहीं मालूँ हम् तमीज से पेश आना चाहिए था अब तो तुझे सजा भुगतनी ही पड़ेगी इससे गल्ती तो हो गई है पर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इसे माफ कर दें आज तुने जो कुछ भी किया है उसे मैं सूद समेत लटाऊंगा आज आओ बेठो तु क्यूं ऐसे चुपचा बैठा है खाना तो ठीक से खाओ बेठा अगर तुम ठीक से खाना नहीं खाओगे तो अपने पापा का बिजनिस कैसे संबालोगे बोलो मैं बिजनेसमेन नहीं बनूँगा फिर क्या मुझे तो पॉलिस बनना है झालोगे तो पॉलिस बनना है एक दिन मौत आएगी याद रख है इंसान इस जीवन काल के तेरे का महाल अच्छे कर्म कर आलस किये बिना एक दिन मौत आएगी याद रख है इंसान इस जीवन काल के तेरे काम होंगे महा अच्छे कर्गर आज दिन सर उस दिन जॉर्ज पीटर को गिरफतार करने गए चार पुलिस वालों में से तीन मारी जा चुके हैं श्री निवासन सर समीत वो पहले रिश्वत देकर काम करवाते थे लेकिन अब वो अपनी ताकत से पूरा कर लेते हैं जो सब कुछ कंट्रोल करता है वो जॉर्ज पीटर है मुझे पता है अब वो मुझे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे हम उसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकते सर अपने हिसाब से मैं कुछ करता हूं यही बात श्री निवासन सर ने भी कही थी अच्छी क्वालिटी वाली चीज़ें आजकल मिलती कहां है हमें धनिया और मिर्च खरीदनी पड़ती है और उसे पीस न पड़ता है मा इस बारे में बहुत खास ख्याल रखती है और कहती है कि मैं जो भी पकवान बनाती हूं उसमें वो गुण होता ही है हाँ मैं तुम्हें बाद में फोन करता हूं खाना अगर अच्छा है तो यहां भेज देना है हम तुम्हें क्या खिलाते हैं सर अरे मैंने तुम्हें सर कहने से मना किया है ना जो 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 पता है कि मेरे बिजनस की दुनिया में गलती की माफी नहीं सीधे जाए मौत है। जोर्च भाई, मेरी बहन की शादी के लिए और कोई रास्ता नहीं था। इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके जेब में भरके यहां से सोना लिजाता था। और तेरी बहन की शादी हुई? आहां, हो गए। हो गए। और तुने मुझे बुलै हैं वी? जो गहाँ! जो गए। बु… बहुचि यह Quizा मैं बहुत बहुत प्रार्थना से हर पाप से मुक्ती मिल जाती है आज शाम को मैं उपवास रखूँगा एक दिन मौत आएगी याद रख है इंसान इस जीवन काल के तेरे काम होंगे महान अच्छे कर्म कर आलस किये बिना एक दिन मौत आएगी याद रख है इंसान याद रख कि याद रखिशर ä स्टेट爾। वाद रखूँदको saya हैं झाजँण रखूँदको कर दो मौत में हैं आएगी प्टेवण याद yat झाल झाल दोनों मृतक एक साथ हत्या और चोरी किया करते थे अब उन्हें एक साथ दफनाय भी जा सकता है लोग इस पर सवाल उठाएंगे यह ना डेफिनेटली यह सिर्फ एक हवा का छोका है अब यह तुफान आना बाकी है लेट सी इस बैच से ब्लेड तुमने किसको दिया था? मैंने इस बैच को पहले कभी नहीं देखा मैं जानना चाहता हूँ कि इसे किसने खरीदा? वो हॉस्पिटल के लावा कुछ नर्सिंग होम और कुछ प्रैक्टिस करने वाले डॉक्टर्स मी से खरीदे हैं मुझे उन सभी डॉक्टर्स की लिस्ट चाहिए सर ये काफी मुश्किल होगा मुश्किलों के लिए मैं तयार हूँ अब नुक्सान सिर्फ तुम्हारा नहीं है अगर तुम इसके लिए एक दूसरे को मारने का इरादा रखते हो तो फिर कुछ नहीं बचेगा मुझे भरोसा नहीं है तुम पर एए मारको अगर मैंने ये किया ना तो मैं कबूल करने में गर्व महसूस करूँगा मुझ में इतना दम है अब राम बस देखो अगर मारको यहां आया है तो मेरी रिक्वेस्ट पर इसके दिल में मेरे लिए इज़त है इसलिए बिजनिस को बढ़ाने के लिए इस डेवीड को जॉर्ज को मारने की कोई ज़रूरत नहीं थी जिस मंगलोरिया ने तुम्हारे पापा को मारा था मारको सर्व उसके सीने पर गोली मारने के लिए जॉर्ज मुझसे मदद मागने के लिए है था युद्ध शुरू होते ही जॉर्ज उसके हाथ पकड़ लेता था और दिखाता कि वो शुरू होने वाला है जब वो खत्म हो जाता तो अपने हाथ उपर उठा कर हसता किस ने मारा और किस लिए यही तो यही पता लगाने की जरूरत है हम सभी को जानना है कि जॉर्ज की हत्या किसने की जो भी है वो हम से ज्यादा खतरनाक है क्या मैं जाओ साथ ठीक है क्या में ज्यादा खत्म है । के वारे, के वारे, क्हारे, वारे, कोरिया झाल, को कोर शहड़ान कर दो अगर आपके पास दिमाग है तो उसका इस्तमाल करने का वक्त है मारको को मारने से कुछ भी खत्त नहीं होगा तुम्हें कितने पैसे मिल रहा हैं यह समय मुझ पर शक करने का नहीं है मैंने जो कहा है उससे ध्यान से सोचो मुझे दोनु की जरूरत है इसका मतलब यह नहीं कि तुम्हारे बेटे के कातिल को छोड़ दे यह सिचुएशन क्रियेट किसने की गौन है इसके पीछे डेवी ने सड़क के बीचों पीच तीन लोगों को मार डाला उसने सुचा कि कोई गवाही नहीं देगा लेकिन वो घलत था पाला से किसी जॉनी ने कॉल किया और गवाही दी उसने उसे टककर मार दी भले ही वो सुप्रीम कूर्ट तक ले गया हो लेकिन वो फास तो गया आज वो जेल की सजा काट रहा है वो इस वक्त अस्पताल में यह दावा करते वे उसके महनसिक रूप का इलाज चल रहा है वो अब मर चुका है विलियम माय हाट फिल्ट कंडोलेंस इस तो यू क्या यह मार को नहीं किया नहीं इसा ने इगल इसा मैंने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ सुना है अगर खेल दिल्चस फै तो बिना पक्ष लिए खिलाडियों की वाहवाई करनी चाहिए अगर आप कानून लागू करने की सोच रहे हैं तो हम पुराने बुरी स ओफेसर्स के तरह धूर से नहीं देखेंगे अपको हम यहां रेफरे की ज़रूरत नहीं है चैलो वो वो बारिष के दौरहन था उसकी गर्दन पर एक चेन थी संट मिखाईल लोकेट के साफ और मैं कुछ नहीं जानता हूं साथ I need a list of doctors from all the hospitals in the city. Especially a person who wasn't on duty on last Monday afternoon. A man who predominantly uses his left hand than his right. A born left-hander. A lefty. Narad and Shakunia both have a plan, Patrick. He has made a plan of any operation. You bring your hand up, sir. The most difficult task is to follow anyone. The most important task is to follow me. Friends. Hey, my opinion is not wrong. The most difficult task is to follow us. Our man is on the other side. Our man is on the other side. He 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 is on the other side. We don't know this. I'll do it later. Come on, man. I'm waiting. I'm waiting. Number two. You see. These are all its soldiers. But they're under them. The слож system between them. Turn to the rest. mammals, पाट्रिक? ठीज़… दो है लगी रहा था मझे पाट्रिक, वो दो लोगी रहा है इंग इस पैरिक जो दो दो है? मैं तुम्हें मुद्ध के समझ जवाब चाहिए? यह दूम्हें मेरि मुद्ध के समय जवाब चाहिए? पेट्रिक, कौन था वो, बताव यार, ना जैसा कह रहाओ करो, हाँ, हाँ, हालो, स्केच आर्टिस्त और मजिस्टेट के बयांदार्ज करने के लिए उन सब को फॉरन मेडिकल कॉलेज लेकर आओ, मेडिकल कॉलेज में नहीं, इस सिटी में कई अच्छी होस्पिटर्ट्स है, ठीक है सर, ओके, बैट, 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 इस सर, सुनो अभी इन सब को भेजो, इच एक जिवर इन स सब करने के ल चैनल के लिए, किसी को भी इंदर मताने देन MARC, उन जाच के लिए जाच के लिए खास थरोसे, गाडियों की जाच कर दो जाच कि अंधर पाटरी का बटारो से, बाट, जली जी बाहर, चली और शहलीए, बार, उहली बट, पाटर्क, बात्री को ट्रीक हो C Adult सब गरिंगी अहलो सवर सरे पाट्रीक कोड्रीक जाई सब्सक्राइब हम पाल रचीन बदुने प्राइब में घंए यह ने किया यह सर बाट्रिक सर बाहर चाहिए प्लीज अब यह पूरी जीग हमारे कंट्रोल में है सर हम अपने आसपास की परच्छाई पर भी भरोसा नहीं कर सकते क्योंकि वो जालग होते ही वो गायब हो जाती है क्योंकि वो जालग होते है छाग डाग जा डाग ए messy सो और डाग जाग झाल याग जाग झाल धजया जब प्रॉट草 मार प्राइब नगयादे! बढ़ादे! तुम नहीं कर सकती हो तो बता है तुम शांत हो रहो हमेशा जीतने वाले की तारीफ होती है गिनने वरा उठता है तो विजएता होता है यूज जेन राइट-पी और राइट-पी आटैकिंग इस लिफ पाईदा उठाओ उसका फाइदा उठाओ माइक फ्लीज तुमाएक प्लीज कॉन कॉन कर दो, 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 क किसमत अच्छी थी तुम बज गई जानती हो जब मैं छोटा था मैंने कितने सारे कॉंपिटिशन्स जीते हैं माई तुम कितने बेरहम हो तुम साथ में थे शायद इसलिए मैंने अपना कॉंफिदेंस को दिया मैंने तो ऐसा कहा था कि तुम घायल ना हो जाग क्योंकि मैं डॉक्टर हो ना तुम जिसके काबिल हो ऐसा कुछ करो मैं बहुत थक गई हूँ मुझे सोने तो तेहान से गाड़ी चलाना ओ भुषे माज सिखाओ गाड़ी कैसे चलानी है तुम जैसे कोई बुढ़ी दादी हो इसी वज़े से तुम्हारी पिटाई होई माइक माइक तुम लोग बेवकूफ नहीं के मिस्टिक उसकी थी है ना माइक थैंक्स मुझे जिन्दा लाने के लिए तुम अंदर नहीं आ रहे हैं नहीं यह सब तो कब से चल रहा है यहां तुम्हारा लिए कौन पर आया है अखिर तुम यह क्यों कर रहे हो मा मैं तुम्हारी जिंदेगी में दखन नहीं दे रहा मैं बस तुम्हें खुछ देखना चाहता हूं इसलिए मुझे इसाही रहने दो जैनी के लिए एंथिनी उसकी पिता की तरह है लेकिन वो हमरे इसा के पिता नहीं है ना साले साहाब फर तुम बाहर जाओं तो फिर तुम बाहर जाओ जाता हूं भई क्वहले तो फिर तुम बाहर जाओ जाओ जाता ओघए धाए नहीं को हमको लगता है यह इनकी मौत का ने बने गा ए तुम बाहर जाओ । मैं यहां की डॉक्टर हूँ तो फिर तुम बाहर जाओ। जाता हूँ भाई है मेरी दूसरी बिवी के ही भाई है जो यहां लेटा है और लेटे-लेटे मौत का इंतजार कर रहा है साले साहब ऐसे घुरो मत साले साहब अरे डाक्टर भाईया कम से कम एक एक सरे तो ले लो साले साहब बूला रहे हैं क्या हुआ साले साहब हमरी जिन्रगी चाहते हो तो चुप चप चले जा बेवकूफ कहीं कि पहले यह बताओ तुम्हें बीमारी क्या है मुझे खास्ती है एसा मत करो क्लीनिक है सरकारी अस्पताल नहीं है कब से शुरू आई एक महिना हो गया अरे तो तुम्हें इतनी खतरनाक खास्ती डॉक्टर को दिखाना चाहिए था ना बोलो और क्या तकलीफ है चलता हूं तो मे मेरे पैर में दर्द होता है एमराइए करवाना पड़ेगा इसके लिए एमराइए ठीक रहाएगा माइकल मेरे साथ आओ तुम्हें रिस्पोंसिबिलिटी की कमी है जब कोई कैजूलिटी में आता है तो मैंने तुम्हें जरूरी टेस्ट और स्कैन लेने के लिए नहीं कहा था हां लेकिन अगर यह जरूरी है तो ना सुनो माइकल अगर तुम टेस्ट लिख सकते हो तो पड़ेगा पर यह तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा बाकी सब को बुरा ठहरा कर खुद को अच्छा बनाने की कोशिश मत करो समझे हुस हुस तयार है वन है टू हा थ्री हा एक कराटे सीखने वाला एक कलाकार भी होता है वो ना सिर्फ किसी के शरीर से जीत सकता है बल्कि उसका दिमाग भी क्या आपने सुना है जैकी चैन ब्रूसली जेटली टोनी जान है बिश्राम आप लोग बहुत भागेशाली हो जो आपको कोश के रूप में मेरे जैसा कोई मिला है एक खिलाडी के रूप में आप पैसे शोहरत और सम्मान सब कुछ हासिल कर सकते हो आपको काफी अवार्ट भी मिलेगा और उसे कैसे हासिल करना है यह तरीका सिर्फ मैं ही जानता हो और मेरे बेटे का हाथ तूट गया कौन जिम्दार इसका बताईए वो तो प्रैक्टिस के बीच हुआ सच में यह पहली बार हुआ है नहीं वो जिराड है जराड नहीं से जान बुझकर किया वो हमेशा ऐसा ही करता है में जराड है कौन जराड बीटर तुम और तुम्हारा बेवकूफों जैसा हेर कट कई बार चेताओं नहीं दी है मैंने तुम्हें प्रैक्टिस के दौरान परसंज भगडों से तुम दूर रहो मुझे नहीं पता था कि एक ही जटके में हाथ तूट जाएगा दिल्टो करता है दो हाथ लगाओ पका तुमने जानबुषकर नहीं किया मास्टर जेराड गर्ल्स के साथ गलत वेवाहर करता है लगता है कि वो गर्ल से लड़ना चाहता है वो मार्या और रिया से बहुत बुरी तरीके से बात करता है आखरी वार्निंग दे रहा हूं बेटी तुम वापस कब तक होगी राच ज्यादा दिर तक मत गुमना तक माइकल को पता नहीं अपनी देखबल कैसे कर नहीं है तुमारा मोबाईल है ना तुम्हारा पास पापा माइक उत्मा भी बुरा नहीं है मेरे पास मेरा फोन है बाई बाई है बाई किया हो अरे इस तरब चलो हमां भागें आ है व्मा भाग रहा है कितर गेरा है तर कैया है कितर कितर के वह हूँ कुए तुम भागे क्यों? और वो तुमें मार क्यो रहे थे? एक राजनेता को एक्सिडेंट के बाद यहां लाया गया था मैंने उसे बस एक इंजेक्शन दिया और वो मर गया इंजेक्शन? अरे यह इंजेक्शन की गलती नहीं है कैशुल्टी में ऐसा होता ही रहता है कुछ लोग रहत महसूस करते हैं सिर्फ अगर वो डॉक्टर को मारें तो हाला कि यह उनकी बाटी की कारिये करता है मतलब डॉक्टर का काम काफे रिस्क बढ़ा है लेकिन तुम भी तो उसे मार सकते थे ना हम इसायोंने बाइबल से नहीं सिखा है कि दूसरा गाल दिखाना जब हमें एक गाल पर थपड मिलता है बाइबल हमें सिखाता है आंक के बदले आंक और दात के बदले दान यहां तब कि जीजस ने भी एक चड़ी उठाई थी तो मुझे बढ़का रही हो लगता फिर से मा थपड तो मारी देते हैं अगर वो मुझे चुएंगे तो मैं कंटेन कर दोंगी वैसे हम उन्हें जितना ठीक करते हैं भगवान उसे 10% लोगों को वापस ले लेता है और जो तीन प्रतिशत रिष्टेदार हैं वो दॉक्टर को मारने के बाद होस्पिटल चोड़ते हैं मा स्माठ हूं आई लव यू वगरा वैसा रोज कहती रहती है क्या उसनी प्रपोस किया वेल प्रपोस मुझे इस हॉस्पिटल में रोजाना तीन से चार मिलते ही हैं सबने में हो सकता है वैसे मुझे वो पसंद आई तुम सच में उसे पसंद करती है पर तुम उसे शादी कर बूलो समझ गई बड़ी आई पसंद आगई बूलने वाली हां बहुत ही एक्साइटेट थी मैं मैंने खुद निखा था ओ हाई हाई कैसी हो तुम कैसी हो वो है एना मेरा सपना मेरी आशा और मेरी लाइफ पिछले तीन सालों से हमें एक दूसरे से प्यार है माइक तुम्ह है नहीं तुम्हें मेरे बारे में बहुत कुर जाना बाकी है अच्छी लेगी वह जय सट जयसी है नहीं है हाई है एक मचा खांए है क्यारियो है है हाई हाई है हाई हाई अब्रिवी अणा.. अब्राथे ते भी जियू.. धाल.. यह जो.. धाल.. और शच्छा मैं? एना.. और शचा मैं? शे.. क्या है यह माइकल इतने अच्छे दिन को तुमने खराब कर दिया यह तुम क्या कह रही हो यूनो वाट मैं और वर्गिस एक साल से रिलेशन्शिप में है वर्गिस येस तो हमारे बारे में क्या हमारे बीच कुछ भी नहीं है पता है हम दोनों के रिलेशन्शिप में कभी माइकल तुम्हें मुझसे ज्यादा अच्छी लड़किया मिल जाएंगी और हम ना हमेशा फ्रेंज रहेंगे यह क्यों लगाया अरे तो बाद में साफ कर लेना ना छोड़ दिया वर्गेस उसे वर्गेस क्यों पसंदा गया किया शमस्री अपने आपको मेरी बदकिस्माती कि मैंने उसे अंगुठी देना जरूरी समझा मेरा पैसा भी चला गया वैसे भी मुझे उसमें कोई दिल्चस्पी नहीं थी मैंने बस यूँ ट्राई किया था तुम साड़ हो हां सेड़ कियों कुछ दीनों बात अपने आप पैता चल जाएगा लेकिन वो कैसे लड़किया तुम्हें धोका दे रही है इतना सेंस तो तुम में चाहिए देखना मेरी जिंदेगे में कोई और लड़की नहीं होगी अरे ऐसा मत तो तीन चाहर लड़किया तो हर रोज प्रपूस करती है बस उन में से एक को सिलेक्ट करना है यह बहुत स्यादा हो रहा है है क्या अब हम घर चले मैं नहीं आ रहा पापा की वज़े से ना आ बस नह करते थे माइक कि तुमसे प्यार करना था उन्हें बहुत अच्छा लगता था जबसे बापा की मौत हुई है ऐसा लगता है मेरे साथ कोई नहीं है हम सब है तुमारे साथ मैं हूं मम्मी है पापा की मौत कैसे हुई थी पापा मैं ड्राइव करूँ क्या इतनी जल्दी यहाँ अरामसे अरामसे दीर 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 लेट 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 अविसे सीधा पकड़ो शीधा करो यह मेरे पती की ही गलती थी उन्होंने असी बेवकुफी क्यों की माईक को ऐसा नहीं करना चाहिए था अगर उसने ऐसा ना किया होता तो आज मेरे पती मेरे साथ होते वो अपने ही पता की मौत की वज़े बन गया मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था मैंने उसे एहसास दिलाया कि उसी की वज़े से उसके पता की मौत हुई उसके बाद मेरा पेटा मेरे साथ नहीं रहा वो कितना दुखी होगा फिर वो किसी के करीब नहीं किया किसी से बात नहीं की तुने अपने पापा को मारा क्या हमें सच बात बताओ कि तुमी ने अपने पापा को मार दिया इसका मुझ मैं कुलवाता हूँ ऑप है उनके बीच एक रैट है, हाँ उनके मेरी जूहा तुम आगल हो गयो चलो सोजाओ आव राट है जो पुलीस को इन्फर्मिशन को है जो सर को इन्फर्मिशन देता है वो कौन हो सकता है यह पता लगाना है त्था लगा के कोई फायदा है क्या फिलाल जितने भी इंवेस्टिकेशन हो रही है वो सिर्फ ईसा सर के हिसाब से ही हो रही है और उससे हमें कुछ जदा फायदा नहीं हो पाया है मतलब तुम कारेकरता बना चाहते हो जुनेता से बड़ा हो तुम से बात करना फिजूल है तुम तो बस उसके साथ घूम सकते थे और उसकी बात सुनते थे है ना पर अगर तुम चुहे को पकड़ना चाहते हो तो तुम्हें बिल्ली बनना होगा इसका मतलब तुम्हें सोच से बाहर आना होगा कि तुम एक शेर हो तुम सोजा गुड नाइट इंफमेश्न निकालना जाहते हो तुम सर के कॉल डीटिल्स क्यों नहीं चेक करते हैं यह सई है बैस्ट है तुमने इस बारे में क्यों नहीं सोचा मैं सिंपल तरीकों के बारे में नहीं सोचता सार encouragement कर रहे हो उसकी seriousness को आप समझते हैं ना and I feel something is fishing good morning sir morning मुझे उस killer का पता चल गया है मैं रैट की तलाश में था लेकिन ऐसा कोई है ही नहीं sir sir के मुताविक मैनेजु किया वो वास्ते में बुरा होना चाहिए था sir को जो call करके information देता है वो एक doctor है doctor Michael star care hospital में वो doctor casualty department handle करता है उसने sir को उस location से call किया ता जहां पे Patrick को गोली माली गए थी मेरे शक्केनो sir killer वो doctor ही है Patrick को shoot करने के बाद doctor hospital पहुँचा Patrick को sir उसके पास अदमरी हालत में ले गए थे और उसने Patrick को बहुती आसानी से मार दिया mobile signal से उसके movement साफ दिखाई दे रहे है माइकल sir से sir माइकल से अक्सर contact करते रहते है अब आप भी बताए इसमें sir का क्या रोल है आपने मुझे इस नाटक का गवा क्यों मनाया sir मैंने तुम्हें अंडरेस्टिमेट किया तुम्हें ढूंडने की जिग्यासा है जो ज्यादा तर और तुम्हें पाई जाती है नहीं तो killer की तलाश की बजाए तुम इंफॉर्मर्स की तलाश नहीं करते अपनी परचाई पर भी भरोसा नहीं करना चाहिए जैसे ही रोश्णी दिखाई देती है वो परचाई गायब हो जाती है आई यो चैलेंजिंग मी? नो sir, I just want to know the truth कुट्टा पैर उठाकर मूटता है और फिर उसे वापस सूंगता है ताकि रास्ता ना भूल जाए अभी जो तुम कर रहे हो वो यही है डॉक्टर माइकल को हम कस्टड़ी में लेने वाले हैं क्योंकि मुझे लगा कि sir भी इसमें इंवर्व है इसलिए मैंने बड़े अधिकारियों से permission ले ली अगर आप मेरे शक का सही जवाब देते हैं तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर सकता हूँ देखो मैं तुम्हारे डाउट्स को क्लियर करने आला कोई ठीचर नहीं हूँ हाँ सरकारी ओफिस में धूमर पान के लिए मुझे पे केश जरूर कर सकते हूँ जब कर दो एक मिनिट सर अपने दोनों हाथ उठा कर पैरों पर खड़ा होता है किसले ये बताने की जरूरत नहीं है I'm sorry, sir Sir, आप अभी पुलिस कस्टडी में है I said, you have your own limitations Sir, आप अभी वही खड़े हो जहाँ आप पहले थे डॉक्टर को कस्टडी में लेने से चीज़ें बिगड सकती है Okay, सभी एक्षेंज को रोक दो माइकल को कस्टडी में मत लेना I'll tell you the whole story His story, history of Mikhail Sir, आशोग, फिलाल करवा ही रोक दो Okay, sir तुम्हारी कंप्लेंट से माश्टर मुझे निकाल देगा क्या तुको तुचेंपियन है गया तो फिर मुझे है रहा फिर तुचेंपियन होगी आजा मुझे से दूर रहो है दूर यर निकाल दूर मुझे पार्वार्व कंप्लेंट दूर पार्वापर्वापर्वापर्वाड़्या प्रेंग gefड़ पर प्रेंग सेखी औराओ गारे प्रेंग घख supremacy अग तो पाज और शननननननननननननननन Northern iron नाइक के चैनि जैनि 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 कैसे कमजूर होते जारे हो फिक से खाते क्यों नहीं तुझे देखकर कोई कहेंगा कि तुम अच्छे खानदान से हो मैं आपकेती हूं खालो एक अंड़ रोज खाया करो मैं आपकेती हूं खाना तुम्हे हुआ किया है बीटा विद एनरजी चुन्जम्शन बीग बस्वर्ड इन डिवल्पिंग एकोनमीज एराउंड वर्ल फ़र्स अफ इनरजी च्रीज्स लोमिंग एहद इन अवनद रोज टोली अन्वाद इन जराइड जराइड इनलाइब लुपर नाश्चे कि एक विए नाश्चे कि एक मिए और प्थम्हें प्षम में उनरेण़ कि एक रखे विंग से तरह अप्तर में झाल झाल 2, 3, 4, 9, 10 2, 3, 5, 10 ये कच खा भी नहीं रही, ख्लास भी नहीं जाना चाहती है, मैं क्या करूँ? तुम ऐसा क्यों कर रही हो जैनी, वो जिराड तो बेवकूफ था, उसके लिए तुम, ये सब, ये सब मेरी वज़ा से हुआ, मुझे उसके साथ लड़ना नहीं चाहिए था, नहीं, जिराड ने तुम्हें उस दिन चोट पहुँचाई थी, और तुमने जवाब दिया, उस लड़के के फादर यहां है, तुम बिल्कुल चिंता मत करो, कल से एक अच्छी बच्ची की तरह स्कूल आजाना, ठीक है? तो उदास क्यों है बेटी? देखो, वो मेरा बेटा था, लेकिन मैं दुखी नहीं हो रहा हूँ, मेरे बेटे ने खलती की, लेकिन समझ में नहीं आ रहा है कि उसने ऐसा किया क्यों? दुखी रहा होगा हो, जलील हुआ होगा हो, जीतने की आदत रही है न उसे, हमेशा ही? क्या उस वक्त मेरा बेटा रोया था? हाँ? मरने से पहले वो जरूर रोया होगा, है न बेटी? इसमें तेरी कोई गलती नहीं, मैं सच कह रहा हूँ, जब तेरी गलती है ही नहीं, तो तू इतनी दुखी क्यों है? हाँ? देख बेटी, तू एक अच्छी लड़की की तरह स्कूल जा? स्कूल जाने के बाद, तुझे एक मेरा काम करना होगा. कोई जल्दी नहीं है, आराम से करना, स्कूल जब जाने लगोगी, और नॉर्मल हो जाओगी, तब तुम्हें मेरा वो काम करना होगा. जिस जगह से जरॉर्ड ने छलांग लगा के आत्मात्या की थी, तुझे उसी छट पर जाना होगा, और वहां से कूदना होगा. क्या तुम्हें तो ये करना ही होगा, तब ही मुझे सुकून मिलेगा, किसी को बताने की जरूर्द नहीं है, मम्मी, स्टेफ फादर, या कोई और, और अगर तुमने किसी को बताया, तो वो सब मारे जाएंगे. या तुम मेरे लिए असा नहीं करोगी, मेरे लिए ना सही, जराड के लिए? Water scarcity and the need for water conservation and management. Given the abundance and renewability of water, it is difficult to imagine that we may suffer from water scarcity. The moment we speak of what a shortage is, we immediately associate it with regions having low rainfall or those that are drought prone. We instantly visualize the deserts of Rajasthan and common balancing rainfall. One is to be a कि बस्वादे, अ कि पुए फादे जरवे कि देंचे के लिए मारे बुए सब खादें़ेगे. What is this? Please do not forget the sneaky solution. First time, I'm sorry. What is this? If you leave my room, I'm sorry. वो मेरी बच्ची को पीछा कर रहा है उससे डरा रहा है रात रात बर घर के बाहर इंतजार करता है जहां जाती है उसका पीछा करता है आपको कुछ करना होगा ऐसा चलता रहा तो वो स्कूल जाने से मना कर देगी काफी डरी हुई है वो मेरी बच्ची को इस तरह क्यों डरा है आखिर उसकी गलत ही क्या है मुझे जैनिफर से बात करने पड़ेगी उसने तुम से क्या कहा उसने कहा कि जेराड की तरह मुझे भी स्कूल की टेरेस से मुझे खूदना होगा मुझे उससे बहुत डर लगता है तुम इतना डर क्यों रही हो जैनी अगर मैं नहीं कूदी तो वो मम्मी पापा को मार डालेगा यह वो एक पागल आदमी है जिराड सौर्ग में तुम्हारा इंतिजार कर रहा है इसलिए उसने जो कुछ कहा है उसे माल लो अरे क्या हो गया है तुम्हें कुछ नहीं यह तो किस्मत थी उस लड़की की उसके लिए तुम क्यों दुखी हो रही हो वो बात नहीं है तो फिर तुम्हें बता कर क्या करूं तुम मेरी मदद नहीं कर सकते माइक यह मेरी गलती है मैं इसके सिम्मेदार हूं क्या बात कर रही है तुम्हारी जैनी चलते है लास शुरू होने वाली है हुआ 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 व व झाल झाल तो क्या हो लड़की कुदी सर तो मिहां कितने टाइम से हो इस क्राइम ब्रांच में दो महिने हो गएं सर अच्छल नॉट है यूट यू सो फार तुम्हारे रिकॉर्ड अच्छे थे इसलिए मैंने तुम्हें टीम में ले लिया आपके लिए वो समन हमेशा रहेगा सर वो तो है हलो चूहा मिला क्या सर मैं अधी आता हूं मेरी बीवी जा जा हूं वो जो भी कह रहा है उस पर विश्वास मत करो कहीं तुम भस ना जाओ उसकी पूरी बात सुनों और देखना कहीं कोई साजश ना हो अपनी नौकरी ना खोर बैटना कोई जरूरत हो तो मुझे कॉल करना बाकी कहानी मैं बताता हूं जने जने मैंने आपका हिस्सा अकाउंड में भेज दिया इस मेहने बिजनस अच्छा नहीं रहा है उसके लिए मुझे बिजनस चल क्यों नहीं रहा है जानती हो ना मेरे बेटा हाली में मरा है इसलिए ध्यान नहीं दे पाया बेटा खुने का गम है या बिजनिस का? दोनों का. मैं कुछ ही दिनों में बिजनिस समाल लूँगा. फिलाल मुझे सेंट अंतरी चर्च में गरीब बच्चों को खाना खिलाना है. लेकिन ऐसा करने से क्या फाइदा होगा? जब मैं अपने जेरी को कुछ खाते हुए देखता था, मुझे बहुत अच्छा लगता था, मा. अगर मैं उसके लिए कुछ खरीदता था, और वो उसे पसंद करता था, तो मैं गर्व से भार जाता था. और तब मैं उससे पूछता, क्या तुझे ये पसंद है? फिर पूछता, मैंने जो तेरे लिए खरीदा हो तुझे पसंद है? फिर वो कहता, मैं दुबारा उससे पूछता, तब तो वो चड़ जाता. कहता, पापा चुप हो जाओ. महर बानी करके ये सवाल दुबारा मत पूछो. वो जब ऐसा कहता, मुझे अच्छा लगता था. मा जब हम किसी को खो देते हैं न, तब उसकी कीमत का अहसास होता है. जब वो हमारे पास होता है, हम उसकी एहमित नहीं समझते, जाने के बाद पता चलता है. मैं इतनी देर से रो रहा हूँ, क्या आपने कभी भी मुझे से पूछा कि तुम रो क्यूं रहा हूँ? तुमने मुझे एक बार भी नहीं पूछा, मा. सुनो, मा. मा. सुनो, मा. अचानक मैं भी किसी दिन, अगर आपको छोड़कर चला गया, तो क्या होगा, मा? मा. अपू्स हो पूभा!! क्या हूआ यग. क्या हूआ। म क्या आपने हूए्स वा- व. या- व. वाहता कोई नहीं है वाहता कोई नहीं है मुझे पता है कि तुम उच से ही नाराज हो उच से गलती तो हुई है अपनी मा की सारी गलतियों को माफ करतो बेटा मैंने तुम्हें चोड पहुचाई है तुम्हें बहुत दुप दिये लेकिन कुछ भी जान बोच कर नहीं किया ये क्रिस्मस अपने घर एक साथ मनाते हैं मुझे तुम्हारी जरूरत है हमें तुम्हारी जरूरत है माइक क्या तुम मेरी बात सुन भी रहे हो प्लीज अपनी माँ को माफ कर दो बेटा प्लीज बस करो मैं ये सब नहीं सुनना चाहता प्लीज प्लीज जरूरत है जरूरत है ख्याओ तुम्हारत है इसक्ति मुझे वोहमें मार्डा एलिगा? जैनी और उसकी ममी सच में डर गई होगी जैनी कह रही है कि वो हम सभी को मार डा लेगा क्या तुम्हें डर नहीं लगता यह डर नहीं है पता नहीं करना क्या है एक एक्सिडेंट केसा है हाँ क्या हुआ है क्या हुआ है क्या है प्यूआ है यह प्रिस्मस अपने घर एक साथ मनाते हैं आप में तुमारी ज़रूर ने माइगा ले ने, ले झाट पन्या में अधन्याद एनसी अगर जिन्दा होती तो तुम्हें यहाँ पर देखकर बहुत खोश होती हमारे अंदर जो खोशियां है जितनी जल्दी हो सा क्या आपस में बांट लेनी चाहिए कल क्या हो किसी को नहीं पता कोई भी तुम्हारे माता पिदा की जगा नहीं ले सकता है ना मैक है स्थ चाहिए ख़न्ख मांट जहाँ हुआ हुआ हुआ! वो हमारे परिवार को तबहा कर रहा है। जैनी ने आपको नहीं पताया। मा और एंथोनी को मारने की वो धंकिये देता था। एक ब्राउन कलर की कार ने उन्हें मारा। एक्सिडेंट था ये। वो कौन था ये साबित करने के लिए सबूत नहीं है। आप और मैं दोनु चानते हैं कि वो कौन है। जॉर्ज पीटर। मैं उसका कुछ नहीं कर सकता है। तो फिर आप वो जोकर क्यों बंद रहे हो जो लोगों की रक्षा करने का दावा करता है। तुम्हें काम करो, उसके पैरों पिकर जाओ। पैर पकड़ के माफी मागो। शायद वो माफ कर दे। मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता है। अगर तुम्हें कुछ करना है, तो ये पता करो कि तुम्हारा बाप कौन है। मुझे बाप दिकाली देता है। दुबारा गाली दी, तो इससे बुरा हश्र करूँगा। ये एक पेन किलर है, खरीदो और खालो। इससे भी भारी टोज, मैं तुम्हें दूँगा। मैं किसी को सताना नहीं चाहता। शांती से रहना चाहता हूं। लेकिन मैं चैन से रह नहीं पा रहा हूं। मैं उस लड़की के लिए गलत नहीं सोचता। पर आखें बंद करते ही, मेरा जेरी मुझसे कहता है पापा, उससे भी छलांग लगवाओ, जैसे मैंने लगाई। मेरी प्रोब्लम क्या है, डॉक्टर। मानसिक बीमारी। हाँ, यह मुझे अच्छी तरह से पता है। इसलिए मैं आपको दिखाने आया था, डॉक्टर। मेरे पास तुम्हें लोगों को टॉर्चर करने से रोकनी की कोई दबा नहीं है। डॉक्टर, आपको मुझे समालना होगा। काउंसरिंग करनी होगी। क्या एक हफते में ऐसा हो पाएगा। शांति और संयम के साथ जीवन जीने की कोशिश करो तुम। जो तुमने खोया है वो वापस नहीं मिलेगा। कभी-कभी तुम बाइबल पढ़ो और चर्च में विजाया करो। जब मैं बाइबल पढ़ता हूं तो यहूदी याद आते हैं जिन्होंने इशु को क्रॉस पर चड़ाया। फिर मन की शांतिक हो जाती है। उन्होंने गलत किया था ना। जोर्ज, इश्वर से प्रार्तना करो। तुम्हें मानसिक शांति मिलेगे। इश्वर तुम्हें सही रास्ता दिखाएंगे। अगर इश्वर का अस्तित तो है तो शैतान भी तो है ना। वही मुझसे यह सब करवा रहा है। वही सिज्वर तुम्हें भार्तना है। यहाँ दूएंगे। चुम्हें प्रॉफ चुम्हें प्रॉप दूत के दूत अभी तेरे तूटे नहीं और तो शहर के डॉन से पंगा ले रहा है उस गाड़ी को चला दिया जिसने मेरी माँ को मार डाला आख की बडले आख और दाथ की बडले दाथ मैं बदला लूँगा थाह थाह आप गुट वह भाह अ जुट प्रुमों के लिए सेड़ा किवड़ समय चाहा है झाल झाल हुआ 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 हुआ! किसी अजनवी ने आके तुम्हें मारा और तुम्हें समझ नहीं आया कि क्या हुआ जिसने तुम्हें मारा तुम इसे पहचान भी नहीं पाए अधायार में यही सब बाते लिख देता हूं समझ गया ना बहतर जूट ढोंग कर तयार रखो तुम्हें जरौत पड़ेगी मुझे आग में खीचने की कोशिश मत करो आग को आग सही बुचाना पड़ता है ओ जीजस नए मिखायल एक दिन मौत आएगी याद रख है इंसान इस जीवन काल के तेरे काम होंगे महा अच्छे कर कर आलस किये बिना एक दिन मौत आएगी याद रख है इंसान याद है तेरे मामले में मैंने गलती की और तुम्हारे मामले में तुम्हारे पिताजी ने गलती की कर दो हुआ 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 जिस डॉक्टर की आप तलाश कर रहे हैं मैं उसे जानता हुआ माइकल डॉक्टर माइकल वही है जिसने चॉर्ज को मारा इस केस को हेंडल कर रहे हैं क्राइम ब्रांच के डिवाइस भी मैंने उनको रिपोर्ट दी है क्या तुम्हें थोड़ी भी शरम नहीं है जो तुम्हें खिलाता है उसके प्रतितों वफदा रहो मुझे बताओ उसके स यह सब कुछ मिखाइल नहीं कर रहा है अज्रेल कर रहा है जो तुम्हें धंकी देता था जॉज पीटर की हत्या कर दे गई है डॉक्टर कह रहे हैं कि हत्या के लिए एक तरह का सर्जिकल ब्लेड इस्तिमाल किया गया है है आप खहर है माइटल नहीं किया है माइकल अहां नहीं से नहीं माइकल के फादर जॉन वह बाइए ठ्रीवल हई त्रीनर थे न होट रहाएं आपके जहने का मतलब क्या है क्या माइकल में मार्श्यल आट सीखा है हाँ बश्पन में मैं माइकल से बात करना चाहता हूं तुम्हारी लाडली बहन जेनी तुम्हें फोन कर रही है मैं जवाब देता हूं जवाब मैं खुद दूँगा जवाब मैं तुम्हें भी कहा हूं विलीज कर पे आई है माइक वाइडिद यू दूद इस इसा ने भी चड़ी का इस्तिमाल किया था मीक, मत रही करे दियू करे दूँगा मैं तो रही है जवारмоवे दूगा चुम्हेंगा पैसन थे अउपकiva मैं जवाब? जिरो आय तुम्हें droite weten और दो बाइद एक बाइद एक बाइद एक बाइद है कर फिकल? छो बाइद बाग थाय। च कर दो करदा खबए смотрnant mamma गुड मॉर्निंग सर क्या आप मुझे कस्टडी में ले न्याय है अब मैं न्याय की तरफ हूं सर मुझे अब ऐसास हो है कि न्याय और कानून दो अलग चीज़ें सर जोर्ज को खत्म करने की जरूत माइकल को थी लेकिन पैट्रिक के साथ माइकल की तो कोई व्यक्ति के इसकी वज़े क्या हो सकती है मैंने उससे कहा कि अगर शांती चाहिए तो हमें पैट्रिक को भी मारना पड़ेगा बिकॉज इस प्लेइंगा डबल गेम दोनों किरों के लिए सलाकार बनता था वो शकुनी था लेकिन मैं वहाँ गलत हो गया शुगर? वन जो कोशिकाओं की तरह बढ़ता रहता है वो भले ही नश्ट हो जाए लेकिन ये हमेशा जारी रहेगा अनली ये स्पेशलिस डॉक्टर कें बर्न दे कैंसर सेल इन बेटर वे आंद ही इस जोर्ज पीटर की मौत के लिए जो इनसान जिमिदार है उसे ढूंड़ो और मार दो देर्स माई गोल ये काम मुझे पैटरिक नहीं दिया था अब उसकी कीमत देने वाला कोई नहीं है क्योंकि तुम ने उसे मार दिया मैं पहले से ही वफदार हूँ इसलिए अपना काम कर रहा हूँ तुम्हारी सिस्टर क्यूट जैनिफर को खत्म करने जा रहा हूँ जिंता मत करो मैं उसे जल्दी से मार डालूगा बिना किसी दर्द के तब सिर्फ तुम्हें दर्द होगा ये मेरी मजबूरी है क्या तुम जानना चाहते हो किसी को जल्दी कैसे मारना है बिना दर्द के जिस ब्लेड को तुम्हारी मेजर आर्ट्री में खौपा गिया है तीन मिनिट के अंदर ही इंटरनल ब्लेडिंग की वज़े से तुम्हारी धड़कने रुख जाएंगे तुम्हारी आँखे खुली रहेंगे जब तक तुम्हारी नस्वों में से खून बहना रुक नहीं चाता तुम कुछ समझे नहीं पाऊगे बिना दर्द के मारना इसे कहते हैं अच्छा तुम्हारी असलियत सामने आ गई मैं पहले ही जानता था तुम्हारी नियत में खोट है इस मामले पे बहुत ध्यान देनी के जरूत थी स्वर आक्री बार समझा रहा हूं इसके बाद समझाओंगा नहीं जो करूंगा वो सेह नहीं पाऊगे यह तुम्हारी लिए लास्ट वार्निंग है सो अब फाइनल ही क्या होगा एक अंडरवर्ड जो हारे को एक गैंगवार में मारता है वो ही न हाँ साही कह रहे हूं यहां तक मैंने सुनए अपने बड़े भाई जोर्ज पीटर की तुलना में मार को और ज्यादा खतरनाक है हम्म अगर उसे उसको मारना होता तो मार को अब तक ऐसा कर चुका होता वो बस उसे घायल करके उसे चोट पहुँचाकर उसे परिशान कर रहा है यही उसका लक्षे है क्या हुआ सर लुक्स्टू मिस्टीरियस जल्दी कैजूल्टी में लेकर जो जी सर सर मुझे एक और डाउट है तुम्हारे डाउट सभी खतम नहीं हुए सर आप जो उसकी इतनी मदद कर रहे हैं यह डॉक्टर माइकल कौन है और आपका उससे क्या संबंध है तुम उस जांच में कितनी जानकारी हासिल कर जुके हो अब तक डॉक्टर माइकल मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई कर रहा था सर मेडिकल कॉलेज की C.I. थे मैं और कुछ नहीं जानता येस आइनो हिं मुझे लोकल पुलिस से एक रिपोर्ट मिली और मैंने बिना किसी योजना के शुरुवात कर दी हर किसी के सामने खासकर अपनी बहन के सामने मैं खाइल भूला भाला इंसान था लेकिन इस इस माइक जो मैंने महां देखा एक smart medical student जिसे मैं जानता था माइकल Cerebrum, Cerebellum, and the brainstem The cerebrum consists of cerebral hemispheres This forms the largest part of the brain instituted above the other brain structures Necrophiliac Hindi में कहा जाए तो लाश के साथ सेक्स करने वाला नहीं ऐसा मत कहिए सर ये मेरा छोटा भाई है मेरा भाई जिसे मैंने पाला सीनियर गैंग के साथ उसका दो दिन पहले एक जगड़ा हुआ था सारे students इसके खिलाफ है और campus में पुलिस के ज्यादा देर रहने से प्राब्लम और वड़ेगी देखिये सर इसके खाने में ड्रग्स मिलाय गया था और बेहोशी की हालत में उन्होंने इसे वहां लिटा दिया ये कल शिकायत दर्च करेगा सर इसे पुलिस को सौप देना चाहिए बाकी मैं समहल लोगा हम पीशे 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 व्हु जाप्टे करने वाकता में। बीचे हड़न दूसर। गाड़ी वापस करदूगा चल चाबी देदे समझ में नहीं आया ये हमको गाड़ी नहीं देने वाला ए साइको मुझे ये गाड़ी चाहिए सॉरी पैट्रिसाइड गिब मी दखे वापस मुझे वही बुला तो तेरी टांगे तोड़ दूगा जिसने अपने पिता की हत्या की हो से पैट्रिसाइड नहीं तो क्या एंजल बुलाओ पैट्रिसाइड और आ याँ को देखर आप कराट्रिसाइड आप कि तांगे तोड़ दो के जलाओ इसे जलाओ इसे जलाओ ना यार तोड़ जाद अपना धुआ घपवार बॉशंच मों अबज़ अपना झाल झाल अगर तुम कंप्लेंट करोगे तो उन्से वापस मार खा सकते हो बाजार और कैंपस का एक नियम है जो भी लडाई में जीतता है वो हीरो बन जाता है और हर जगे राज गरता है तो तुमको उन्हें कैंपस के अंदर मारना चाहिए और उसके लिए तुम्हें जो भी मदद चाहिए, वो मैं करूँगा इसके लिए जो जरूरी है, मेरे पापा ने मुझे सब सिखाया है जहां डर खातन होता है न, वहीं से जिन्दकी शुरू होती झाल, बच्रा ने मुझे स सावारी होता है प्रवारी जो अमनने लुष में करूँ चाहिए, वहीं से जिन्दकी शच खाया होता है एक गिवारी है, मेरे गरूरी है कर दो दो घर चार अर्ण门 कर दय कोई विए रुको रुको वेट अलो कौन हो तुम क्या चाहिए तुम है गूर क्यों रहा है बैए क्यौकषा औा रख बलाकषा तुम हएए तुम हो पांग क्यौकषा पांग क्यौकषा थाओ अज़ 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 अienenज़ अज़ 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 हुआ अज़ झाल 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 कुछ उधार देता हूँ तो वापस नहीं लेता हूँ ऐसे लोगों को तुमार देना चाहिए खेर सर क्या आपने आमिर के शिकायत के बाद केस दर्ज नहीं किया था नहीं वो शिकायत करने के लिए नहीं रुका अपमान सेहन ना करबाने की वज़े से वो चला गया वो एक डॉक्टर था ना उसने कुछ दवाईयां खा ली और खुद को मार लिया सुरी सर तुम्हें लगता है मेरे साथ कुछ करने के बाद यहां से जा पाओगे? जब तु सो रहा था तब मैं यहां पर आ गया और तेरे सामने से ही जाऊंगा यू आर आफटर और उनलिया जूनियर तुमने मेरे पिता जी को गाली दी अबराहम वो एक मिस्टेक थी मेरे भाई को मारने के बाद मिस्टेक बोलता है यह आइम गॉनना मेक अ सेम मिस्टेक टू गष्यू जी यह जी जैंस् कि अल्दोना में कि अढ दो जिसने अब्राहिम को मार डाला वो जिन्दा घुम रहा है कि आपको शर्म नहीं आती इससे बहतर तो मर जाना है वो हमारी बिजनेस को हड़ा रहे है और आप के लिए यहाँ सब कुछ अच्छा हो रहा है हम और टाइम वेस्ट नहीं कर सकते हैं उसने पैटरिक को भी मार डाला वो मार को नहीं है वो चाहे जो भी हो हम मुसे खात्म करतेंगे पापा करेंगे ना करेंगे वी हैव तो करेंगे पापा मुसे नहीं पता मारको जूनियर हाट नंग्स, किद्नी, लिवर, फिंकेश्म ब्लड टेस्ट भी करना है न? देखो मैं इतना बेर हैं फी रही हूं तुम क्या क्या रहे हो और क्या चाहते हो गुस्सा मत करो मैंने तुम्हे अपने साथ सोने के लिए तो नहीं कहा न? माइकल कहा है? मैं उससे मिलना चाहता हूं जल्दी उसने कहा कुछ दिन दूर रहेगा मुझे नहीं बता खाए मैं बता हूं I will inform the police मेरे लिए पुलिस की अवकात इतनी है बस हेल्प हेल्प हे, क्या हुआ क्या हुआ तुमे यहां पे हर कोई पागल हो गया है लोकल पुलिस से सिक्योर्टी मागने से कोई फाएदा नहीं होने वाला तुम कुछ समय के लिए दूर चले जाओ मैं किसी से नहीं डरता यह हीरोगिरी दिखाने का वक्त नहीं है फेलाल अपनी बहन के साथ किसी और जगह पर जाके रहने की कोशिश करो हलो क्या कर रहे हैं वो यहीं बैठे हैं दोनों ठीक है पर तुम का हो मैं वहीं आ रहा हूं कोई भी हो दर्वाजा मत खुलना है हमारा वॉच में आया है जो कोई भी हो दर्वाजा मत खुलना अलो बोल्षिट उसका फोन नहीं लग रहा है की जन्ना की आया है मैंच जन्नी? जन्नी!!!! कर दो रहा है कर।Day कर दो दो किलोमेटर के दारे में पुलिस उसकाडी को रोक लेगी, मैंने कंट्रोल रूम में इंफर्म कर दिया है दो किलोम फारे में प्रोब झांने जायकों दो ह। लोकुश अ कि अंदर एक बच्ची है बेवकुप अगर उसे कुछ वह ना तो यह यह मेरे सरकल में आता है अगर पुलीस पर गोली चलाएंगे तो हम छोड़ देंगे क्या सर शहर के साथ किलोमेटर के दारे में हमारे पास केवल इन 500 मेटर का कवरेज नहीं है जबकि हम वैन की स्पीट जाज करते हैं उन 500 मेटर के अंदर उन्होंने बच्ची को किसी और गाड़ी में डाल दिया होगा सर माइकल के कॉल्स को ट्रैक करो सर माइकल ये फोन हॉस्पिटल में किसी ने दिया इसमें जो नंबर सेफ्ट है उस पर कॉल करने के लिए का आया है माइकल तुमने एक जंग की शुरुवात की जबकि कोई परिशानी नहीं थी तुम मेरे रास्ते में आये अगर तुम अपनी बेहन चाहते हो तो उसके लिए मारको का भी जान शरीर मुझे दिखाओ अगर तुम मारको को नहीं मार पाया तो इस लड़की को देख भी नहीं पाएगा और पुलिस वालों को इस खेल और खेल के मैदान से दूर रखना हम दोनों के लिए यही बेतर होगा आफoney कि यहीं से लिए मारको की तेल घ्रीन के से लिए ओेली हमारा कि आपके से लिएfill को ज salt I want you टोजी ऑजनring मैं कहीं भी आ सकता हूं जनी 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 फ्रांसी जनी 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 भुचच भुच़ लुचच़ ुच़ यचा पासोल हुच़ लुच़ हट हुच़ रहा यका अीалась लुच़ तोका की आपका संदानी और कि अलिगुक्त! फिटल पराओ अलो अलो अब कैसी है वो शीस ओके वो खोरी कि अ ये कि अ नालब ए ए और हुआ कि अ झालब झालब है झाल झाल सवर के लिए गाड़िया और दवाईया है झाल झाल कर दाद झाल झाल कर दो जूए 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 झाल अरण निए जूए झाल तुम इतने भी बड़े डॉक्टर नहीं हो, कि दबाईयां निख सको इसका डोस काफी स्यादा है कोई मर गया है, कम से कम थोड़ा गुलकोस तो दीजिए, अरे जीजा सुनो, अरे डॉक्टर ये ठीक नहीं हो रहे है, अच्छे, इसे हमेशा सर्दी रहती है, अज नभी लोग थे, वो पांच-छे लोग थे, जिन्नोंने मुझ पे हमला किया, तो क्या आपने भी उन्हें मार अगर वो एक-दो लोग होते, तो मैं भी उन्हें पिलट के जवाब देता, अब अकेला मैं क्या कर सकता था? वो आपका ही आदमी है, डॉक्टर माइकल, उसी ने ये सब किया अच्छा, तो फिर तुमने उसका नाम पुलिस को क्यों नहीं बताया? वो बहुत खतरनाक है, उसने जॉर्ज, पैट्रीक और मुर्गन को मारा है, मैंने रिपोर्ट की तो मुझे भी मार डालेगा, अच्छा होगा उसके असली रुप को पहचान लो, नहीं तो तुम भी प्रब्लम में फस सकते हो हाई, मुझे पहचानक है, मैं जराड का चाचा हूँ, तुम सोते वक्त, बिलकुल खर्गोश जैसी लगती हो, लेटी रॉब तुम यहां क्या कर रहे हो, मैं इसकी जाच करने आया था, वो डॉक्टर का है, हमारे पेट में गंदगी होने के बाजूद, हम बस जी रहे हैं, एक दिन अगर पेचिश हो जाए, हम खत्म हो जाएंगे, सही है ना डॉक्टर, आँ, एंथनी सर, आपको बच्ची के साथ रह जाना चाहिए, इसके आस्वास गिध मन रहा है, तुम सोजा बेटा, माइकल, माइकल जान, जब तुम्हारे नाम के साथ पिता का नाम पोकारता हूँ, तब मसा आता है, सॉरी, मैंनी बूला सकता, क्योंकि मैं तुम्हारे पिता का नाम नहीं जानता, मिस्टर मार्को, मैं तुम्हें कस्टडी में ले रहा हूँ, हमारे पास एक बयान है, कि अबराहम को तुम्हें ने माई है, सो मेरे लिए इतना ही काफी है, मैंने तुम लोगों को कस्टडी में लिया है, इसकी कोई रुपोर्ट नहीं बनाई, आज की रात तुम एक दूसरे से लड़ सकते हो, या फिर मार भी सकते हो, और विलियम, रिकॉर्ड के अनुसार, यूर नोट नॉर्मल, तो चाहे कुछ भी हो, यूल बे सेफ, पकवाच बंद कर, डॉंट शाउट, अपनी एनरजी बचा कर रखो, मैं तुम्हें आज रात पीने या खाने के लिए कुछ भी नहीं दिने वालाँ, एक रात, तुम लोगों के आपस में लड़ने के लिए, या बस किसी के सिर पर भावडा मारना, जब वो सो रहा हो, बले किसी की मौत ही क्यों ना हो जाए, ये बात ही अच्छा होगा, अगर मैं इस सब के लिए पीनल कोट का पालन करता हूँ, तो मैं अपना सम्मान खोदू तीन दिन, उन्हें दिन और रात में फर्क ना पता चले हैं, सर्, कर दोास, क्वोछा मारना खोदू कर दोदू घ्क्प्राओ अच्प्राओ कि अच्प्राओ अहा, इसक बन्हें कि वीन दिन कि अधिक्यों पेगा है तुमको बुला रहा हूं तुमको कुछ दिमाग नहीं है नेन मटका के लिए यही जग मिला है अरे उस सब छोड़ो और हमारे साले साब का इलाज करो मुझ हटता है अगर हमारे सकाट ठीक नहीं वेने तो बहुत बरा होगा तुमको नहीं जाल फूल दो ga अगर इज़त से पेश नहीं आया तो तेरा मूँ तोड़ दूगा निकला क्या हुआ क्या परिशानी है कोई परिशानी नहीं कुछ भी नहीं है कूल बी कूल मुझे पता है माइकल लिस ऑस्पिटल को अच्छे से संभाल रहा है मेरी किसी बात पर नाराज तो नहीं हो ना क्य क्या है मुझे लगा था आप तक लड़के मर चुके होगे ओके लेट दा कोट डिसाइड कोट एक गलत निर्णा होगा इंस्पेक्टर यह गहर जमानती मामला नहीं है ना मुझे सोना है फिर जब मैं जागूंगा तो कुछ अधूरे काम निक्टाऊंगा महारको कुछ जमानत मिल गई सब कुछ कानून के हिसाब से होने तो कि तुम्हें क्या लगता है कि हमने जो किया वो बेवकूफी थी नहीं सर क्यों क्यों कि कानून और नया एक समान नहीं होते हैं सर मैंने एक छोटी से इंक्वारी की सर के भाई आमिर की रैगिंग करने वार गूदिगेटर आज से साथ दिन बाद एक बहुत पवित्र तीर कात्योहर मनाया जाएगा ये एक अच्छा मौका होगा अपने दुश्मनों को खतम कर देने का तुम्हें ये बदला जरूर लेना होगा तभी तेरी मां को शांति मिलेगी और आए जल्दी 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 ऑाई see you soon. Bye Bye Mike he's asking me to fly asking me to fly झाल झाल जुनी? माइक? लेट्स वाइट, डॉक्टर. तुम्हारी बेहन रेफरी होगी. अगर तुम मुझे यहां हराओगे, तो इसे वापस ले जा सकते हो. अगर तुम हारे, तो यह यहां से कोच जाएगी. जैनी, हिलना नहीं. जब तक हम इसे कोई जीत न जाये. मुझे जाम来खे mode on. जहीं कोईबस मुझे जाएगे तुम मुझे लेग모क्त आर तूम नमजय भर मैं संधमा संभा जएं के काहिए सबस्टाइ Giving भांना है एाला एकाळा! छांना है छांना के ऐाला एकाळा मैं से एकाळा! छांना है छांना है एका एकाळा Бίन One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. I'm not going to die. गल झाल सबस्टेत और वो hyvin जड़र वार दो खार और वार आवार को स्वा जड़ आवार वार आवार कि लिए ए 105 फैन सर्वार जी जी कि वचित स्ञड़ 的 camp ى कि इस अच़ n już बेत प thirsty कि दो मुश तेरे हाथ की नसे काट दी है, ज्यादा जोश मत दिखा, तेरा खोन बहर रहा है, अगर जल्दे से मेडिकल ट्रीटमेंट मिलेगा, तो तु बचेगा, एल्प मी, एल्प मी, मैं तुम्हें कावी जोड़नी पाँ जाँगा, तुमें इसकी हेल्प क्यों कर रहे हो? अब यह बच गया, तो फिर से हमें टॉर्चर करेगा, मैं एक डॉक्टर हो, भले ही वो कैसा भी इंसान हो, मैं बचाँगा, उसके ओर्गन्स टॉनेट करके तीन लोगों की जान बचाई है, ब्रेइन डेड है वो, तुमें लोगों की जान लोगों की जान वोगों की जान बचाँगा, अँड़! पश्चाताप के माध्यम से पापी को मुक्त करने के लिए मैं कोई भगवान नहीं हूँ पाप के भगतान की कीमत मौत है मैं हूँ मिखाइल